तो आज मैं आपको बता रहे हूं मेरी डाइट के बारे में कितना मैंने वेट लोस किया है और कितना फरक पड़ा है क्योंकि अभी ये तीसरा मन्द चल रहा है मेरी डाइट को मैंने आपके साथ दो महीने शेयर किया अपना डाइट प्लैन उसी कोई में कंटीन्यू कर रही और काफी सारी कुस्टियन भी मैंसे पूछी गए तो एक एक रॉप्लै देना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था तो मैंने इस उचा में वीडियो बना लू तो मैंने पहला निट्रिशन के साथ विजिट था मेरा दूसरा था तो पहला मैंने आपके साथ शेयर किया क्या क पर फरक पड़ता है आपके स्किन पर असर पड़ता है तो हर लटकी के लिए इसकिन और भाल बहुत ज़्यादा रखते हैं और क्यों पढ़ना चाहिए तो सही है कि आप सही ट्रेक पर डाइट करें और डाइट कोई रॉपिर साइंस नहीं है डाइट में आपका एक कोई जरूरत नहीं कि कोई नाश्ति को आप स्किप करो नो नवर चाय के शोकीन हो आप चाहिए पीओ कोल्डरिंग के शोकीन हो जोकलेट्स कुछ भी खाये का लेकिन एक क्वोंटिटी होती है तो और एक टाइम होता है वह आप सेट कर लें तो आपका देखेगा दो महीने म कि 18 faceелов नहीं आज दो मेहीन दो महिने दो महीन आ पनके सांधे में दो पूरी डार इटा कि खुन हो स्यान करते की सब्सक्राइब का अब किसा आप मिर था में वेट स्क्राइब हो अब कर सांथ मेरा तेसरा मंद्स चुन रहा है है कि तिसरा मेंच चल रहा है तो दो मुएने में इने काफी वेट लोज Cel के है क्योंकि मेरा जिए गभय was a काफी करोनी कि मेरे जो वाइटमिन से उसए वह सब अपनी जगा पे सही है वह सही मिकदा में कियोंकि आपके कफी कफी चीजें होती है वीक में एक बार जैसे मेरे तीन महीनों से आलो चक्खा भी नहीं था लेकिन अभी में चीट कर सकती हूँ वीक में एक बारा बाहर का खाना भी खा सकते हैं या इसा कोई जो अनहेल्दी खाना होता आप एक बार खा सकते हैं इतनी quantity में नहीं वो भी थोड़ा सा रुक रुक के और कमीज के साथ और अब आते हैं थोड़ा सा डाइट पे तो डाइट आपने मेरी देखी होगी आप snakes भी खा सकते हो लेकिन मिगदार कम हो फ्रूट खा सकते हो मिगदार कम हो और three time proper खा सकते हो अंडे खा सकते हो तो brown bread पे आपका पेट बर सकता है क्योंकि कभी भी आप अपने आपको भूखा नहीं रखेंगे डॉक्टर का कहिना भी होता है क्योंकि फिर अगर आप भूखा पने आपको रखेंगे तो आपके बाल आपके skin आपकी health आपकी energy आपका active नेस कुछ भी आपका नहीं रहेगा क्योंकि जारसी बात है आपके अंदर वो सारा डाइट नहीं होगा वो वाइटमिन्स आपको नहीं मिल रही होंगे जिससे हम चलते हैं तो वो थोड़ा सा ख्याल करें और उसके बाद जैसे चावर का मैं आपको बताती हूँ जैसे मैं ब्राउन चावर खाती थी मैंने आपको दिख जाती हूँ तो मेरा टेस्ट जो ब्राउन राइस है एक आपका थोड़ा सा बोरियत हो जाती है जितना भी आप पका है तो थोड़ा से सकत होते हैं तो अब मैं बासपती राइस लेकर आई हूँ वह भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी वह बहुत है जैसे नॉर्मल वाइट नहीं है अगर आप डाइट कर रहे हो डाइट पर जाना चाहते हो किसी की शादी है किसी का बच्चा हुआ है तो कितना ज्यादा वेट बढ़ जाता है तो इसको एजी पीजी ले इतना कोई हंगामा मत करें हाँ ये भी होता है क्योंकि मैंसे ये भी पूछा गया कि जो महंगी होती है ये इसमें कोई शक नहीं है कि वह आम चीजों से महंगी जैसे चावल थे मिजे महंगे मिले जैसे ब्राउन राइस आम वाली ब्राउन राइस ये वाली तो कि एक अलग से ब्राउन राइस बड़े वाली होते हैं लांग ब्राउन राइस के से एक ये लो जी तो जाहर सी बाते उसमें फरक होता है चीजों में जिसे एवो कोड होता है वह तो काफी सारे इसी चीजें लेकिन आपकी हेल्ट से ज्यादा नहीं है अगर आप करना चाहते हैं तो तीन महीने कर सकते हैं चार महीने तो आपका वेट अपने वह जो आप चाहते हैं वही वेट को मिल जाए तो देना आप उसको मैनेज कर लें खाने पीने में तो इतना कोई डिफिकल्ट नहीं तो इजी पीजी लें कोई भी कुछ जैनों अथा मुझे कर सकते हैं इन बाक्स में और मैं आपके साथ शेयर करती रहूंगी ठीके बाइबाए